Welcome to success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आप सभी कैंडिडेट के लिए एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट की तरफ से परमानेंट जॉब के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी निकाली गई है। डिपार्टमेंट है आपका टाटा। गाइस टाटा से वैसे भी जब भी वैकेंसीज निकलती है तो ज़रूर अप्लाई करें, और अभी लगातार आपको टाटा से वैकेंसीज देखने को मिल रही है। टाटा की एक डिपार्टमेंट है एडवांस सिस्टम। एडवांस सिस्टम एक इस तरह के डिपार्टमेंट है जैसे कि मिसाइल्स बनाती है और आकाश में इनका बहुत बड़ा योगदान है। इस तरह के मिसाइल्स हो गया, मिलिट्री वैन हो गया या फिर एयरक्राफ्ट हो गया, जो बिल्कुल आपने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जैसे देखा ना, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री गोला बारूद ही नहीं, बहुत सारी मिलिट्री वैन, मिलिट्री टैंक भी बनाती है। जैसे डीआरडीओ हो गया, डीआरडीओ मिसाइल भी बनाती है। इसी प्रकार को लेकर टाटा भी बनाती है। टाटा का खुद का यहाँ पर मिलिट्री वैन आता है, आपको देखा होगा। और इसका जो आकाश है, आकाश का 50% का शेयर होता है इसमें टाटा का। ओके, यानी कि ये टाटा और एल एन टी दोनों निर्माण करती है आकाश का। ओके, तो फाइनल असेंबलिंग तो डीआरडीओ करता ही करता है। तो इस तरह का डिपार्टमेंट की तरफ से परमानेंट के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी निकाली गई है। लगातार वैकेंसी यहाँ निकल रही है अभी, तो इसके पास मैन पावर की बहुत ज़्यादा कमी है। इसका मतलब है कि बल्क में हायरिंग चल रही है, बम्पर वैकेंसी जिसे हम बोल सकते हैं। बल्क में हायरिंग मतलब बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। वैकेंसी रिलीज़ की गई है ITI वालों के लिए, Diploma वालों के लिए और बीटेक वालों के लिए। अगर टाटा है तो सैलरी की टेंशन भी नहीं है, बहुत अच्छी खासी सैलरी मिलेगी। टीए डीए एचआरए जो भी गवर्नमेंट में सुविधा मिलती है, पेंशन्स वगैरह की सारी सुविधा आपको टाटा देती है, इतना तो आपको पता है। टाटा में जॉब लग जाए या फिर गवर्नमेंट में जॉब लग जाए, दोनों बात बराबर है, सब कुछ फैसिलिटी सेम देती है। ये भी क्वार्टर का देती है और आपका गवर्नमेंट भी क्वार्टर देती है, सैलरी भी बम्पर सैलरी मिलेगी। चलिए डिस्कस करते हैं डिटेल नोटिफिकेशन वाइज किस किस डिपार्टमेंट, कौन कौन से ट्रेड के लिए वैकेंसीज है, फॉर्म कैसे भरना है, किस तरह की रिक्रूटमेंट निकाली गई है और सीवी सेंड कैसे करनी है। जितने भी स्टूडेंट है एंड तक वीडियोस देखना, मैं बताऊंगा इसमें कि कैसे आपको सीवी सेंड या अपलोड करनी होगी। स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक success dilip को सब्सक्राइब नहीं किए so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट बराबर मिलते रहे। Telegram Channel जरूर जरूर ज्वाइन कर लें नोटिफिकेशन पाने के लिए, और जो भी आपका ब्रांच है ITI Diploma वाले अपना ब्रांच जरूर कमेंट करें। तो जो रिक्रूटमेंट निकाली गई है टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड की तरफ से, पिछले दो वैकेंसी की अपडेट आपने देख चुका होगा, एक ITI स्टूडेंट के लिए, एक बीटेक या फिर Diploma स्टूडेंट के लिए। लगातार वैकेंसियां निकल रही है। आज फिर से एक नई नोटिफिकेशन यहां से निकाली गई है, जो कि आप देख सकते हैं। इस नोटिफिकेशन के बारे में चर्चा करने वाला हूं, जो कि आपको मैं बात करने वाला हूं। ये है आपका नई notification Tata advance system limited, जिसे हम टीएसएल के नाम से बोलते हैं, is hiring well in Invite all interested candidate for a walk in interview on six and seventh January 2024 at Nashik. यानी जो ये वैकेंसी रिलीज़ की गई है गाइस, ये वैकेंसी रिलीज़ की गई है 2024 के लिए 6 जनवरी और 7 जनवरी के लिए। अब इंटरव्यूज वॉक इन इंटरव्यूज के थ्रू सिलेक्शन होगा। अब वॉक इन इंटरव्यूज में पूछा क्या जाता है, किस प्रकार की जॉब है और जो कैंडिडेट नहीं जा सकते हैं वो कैसे यहाँ पर आप अपना सीवी सेंड कर सकते हैं। देखिए ये डिपार्टमेंट बिल्कुल इसी तरह से आपको नजर आएगा, बड़े-बड़े एयरक्राफ्ट आपको जो नजर आ रहे हैं इसकी असेंबलिंग होती है, जो बिल्कुल आपने डीआरडीओ जैसा फेस यहाँ पर नजर आओगा। तो इसी तरह का डिपार्टमेंट है, सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस डीआरडीओ नहीं, यहाँ पर टाटा का भी खुद का एक डिफेंस सेक्टर है। यही से रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है। वैकेंसी सबसे पहले देखते हैं जो जॉब रोल है ऑपरेटर असेंबलिंग या फिर पेंटर में। अब पेंटर की जो रिक्रूटमेंट है, क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस देख लो। ITI के कैंडिडेट के लिए सबसे पहले वैकेंसीज में बात करता हूं तो ITI के कैंडिडेट अगर आप फिटर ट्रेड से पास आउट हैं, प्लस अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी हो, याद रखना अगर आपका फिटर ट्रेड है तो अप्रेंटिसशिप ज़रूरी है, विदाउट अप्रेंटिसशिप कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकता है। Without apprenticeship fitter plus trade आपका फिटर प्लस अप्रेंटिसशिप, वो भी एन सी बी टी से, आपने एस सी बी टी से कर रखी हो फिटर या फिर ITI तो मान्यता नहीं होगी। विद मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड रखा गया। अब जो कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए जा रहा है उसका मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना ही चाहिए, अदरवाइज आप डायरेक्टली सीवी सेंड करते हैं तो आपका एक साल का भी एक्सपीरियंस है, दो साल का भी एक्सपीरियंस है, तो भी आप एलिजिबल है, यहाँ पर एलिजिबल है अपना सीवी सेंड करने के लिए। सीवी सेंड करने में कोई भी एक्सपीरियंस की इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, ओके, जैसे वहाँ पे रिक्वायर्ड, क्योंकि लगातार इस तरह की रिक्रूटमेंट निकल रही है, इसका मतलब टीएएसएल में वैकेंसीज़ की भर्ती की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ओके, तो उसका बेनिफिट्स आपको उठाना चाहिए यहाँ पे। गाइज ये वैकेंसी सिर्फ ITI स्टूडेंट के लिए है, समझ रहे हो, यानी कि वैकेंसी बहुत बड़ी होगी तभी सिर्फ ITI स्टूडेंट के लिए ओनली टाटा में निकाली गई है। अब यहाँ पे अदर ट्रेड के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। असेंबली में देखो hand on experience in structural structure assembly process, good understanding engineering drawing, यानी कि ये सब चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए इंजीनियरिंग ड्राइंग की, या फिर family with hand tool cutting की इसकी। अदरवाइज आपका पेंटर भी ट्रेड है, देखिए यहाँ पर पेंटर ट्रेड लिखा नहीं है, लेकिन पेंटर के लिए भर्ती निकाली गई है, क्योंकि ये सब प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से तो इतना ज़्यादा पेंटर के लिए वैकेंसी निकलती नहीं, फिटर मतलब मैकेनिकल। तो अगर आपका पेंटर भी ट्रेड है तो भी आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करें। पेंटर करके आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ हो, मिनिमम आपका पास एक्सपीरियंस है तो भी एलिजिबल है, क्योंकि असेंबल एंड पेंटर दोनों ब्रांच के लिए रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है। अब ये देखो, ये तो वॉक इन इंटरव्यूज़ के थ्रू सिलेक्शन होगा, Diploma वालों के लिए भी बता रहा हूँ, ध्यान से देखो, आप सबके लिए भी अपॉर्चुनिटी है। सिक्स जनवरी एंड सेकेंड जनवरी 2024 को टाइम नौ बजे से लेकर पाँच बजे तक। वेन्यू आपका रखा गया है होटल कैरियाट, जो नासिक में स्थित है, महाराष्ट्र में।
यहाँ पर अगर आप विजिट कर सकते हैं तो आराम से इंटरव्यूज़ के लिए ज़रूर जाएं। और मैं सभी कैंडिडेट के लिए बोलूँगा, अगर वेन्यू से 50 किलोमीटर के दायरे में आपका आपका घर पड़ता है या फिर आप रहते हैं, यानी कि 50 किलोमीटर के या 60 किलोमीटर के दायरे में अगर आप रहते हैं वेन्यू से, तो आप आराम से विजिट कर सकते हैं, इंटरव्यू दे सकते हैं। ओके, ये नहीं कि झारखंड से आपने रांची से अभी सुना और अभी दौड़ लगा दो, 6 जनवरी को इंटरव्यू है भैया, वहाँ पर अगर आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो डायरेक्टली खर्चा वेस्ट जाएगा। इसीलिए उतना दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैं हर बार बोलता हूँ, आप अपना ट्रेड और अपना ब्रांच, साथ में आप किस एरिया में रहते हैं ज़रूर कमेंट करें। इस तरह की बड़ी रिक्रूटमेंट अगर आपके एरिया में आती है तो हम आपके लिए ज़रूर वीडियोस लेकर आएंगे आपके एरिया में, या फिर नहीं तो कम से कम टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहाँ पर मैं अपडेट दे दूँगा कि यहाँ पर भर्ती का कैंपस आ रहा है। ओके गाइस, ताकि आप भर्ती का ज्वाइन कर पाओ। तो ये है ITI के लिए वैकेंसी, सिर्फ एक ही नहीं बहुत सारी रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई यहाँ। देखिए एक और रिक्रूटमेंट है जो कल निकाली गई थी, अगर आपने कल वाली वीडियो नहीं देखी है तो आराम से आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी फिटर प्लस अप्रेंटिसशिप यहाँ पर भी वैकेंसी है। इसकी जो इंटरव्यू होगी गाइस 30 दिसंबर 2023 को होगी, तो आपके पास आराम से एक दिन का टाइम बचा हुआ है। अगर आप देना चाहते हैं तो दे भी सकते हैं, नहीं तो 6 से 7 जनवरी वाला तो है ही यहाँ में। उसके बाद सिर्फ यहाँ ITI ही नहीं, अदरवाइज आपने बीटेक कर रखी हो, Diploma कर रखी हो, 2 से 8 साल का मिनिमम एक्सपीरियंस है, 2 साल मिनिमम मान के चलो, 8 10 50 कुछ भी लिखा हो, doesn't matter, minimum 2 year experience है तो भी आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। ओके, तो ये दो अपॉर्चुनिटी हुई। तीसरी अपॉर्चुनिटी एक और निकाली गई है भर्ती, जो कि है आपका Diploma एंड बीटेक वालों के लिए। देख सकते हैं Diploma, अगर आपने बीटेक भी कर रखी है तो भी एलिजिबल है मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए। इसकी फॉर्म है गाइस ऑफलाइन सॉरी ऑनलाइन फॉर्म है। अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, 3 जनवरी 2024 से पहले आपको जो फॉर्म है आपको फिलअप कर लेना है। ओके, तो ये तीन तरह की नोटिफिकेशन है टाटा एडवांस में। आपके पास तीनों के लिए अभी आराम से टाइम है फॉर्म भरने के लिए या फिर इंटरव्यू में जाने के लिए। अब बहुत सारे कैंडिडेट क्या हैं, ITI के स्टूडेंट, Diploma के स्टूडेंट इसमें नहीं जा सकते हैं, खास करके ITI वाले नहीं जा सकते हैं, क्योंकि Diploma वाले तो फॉर्म भर लेंगे भैया, चलो कोई बात नहीं, लेकिन ITI वाले जो नहीं जा सकते हैं यहाँ पर, उसके लिए क्या करना है, उसको मैं एक Email I'd दूंगा, Email I'd दूंगा वो भी एचआर का या फिर टाटा एडवांस का डायरेक्टली का। आपको उस Email I'd में या फिर लिंक्डइन का कोई आईडी दे दूंगा, उसमें आपको जाकर अपना सीवी उसको अपलोड करना और अपना सीवी उसको टैग कर देना है। ओके, कि आपके पास इतना साल का एक्सपीरियंस है और आप टाटा एडवांस में जॉब करना चाहते हैं, सब कुछ कवर लेटर वगैरह लगा के। कवर लेटर क्या होता है आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, इसीलिए मैं हर बार बोलता हूँ सारे कैंडिडेट को कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। ओके, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। होपफुली गाइस जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है आप जाइए, बेस्ट ऑफ लक है success dilip की ओर से। इसी तरह से टाटा एडवांस में भर्ती आई आती रहेगी, तो अपना कमेंट करना ना भूलें हर एक जगह पे। इतनी बड़ी डिपार्टमेंट कैंपस निकाल रही है, वॉक इन इंटरव्यूज़ के जरूर थ्रू सिलेक्शन रही है, तो बहुत बड़ी बात है। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।